Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं। आज हम कवर करेंगे उत्तराखंड एमसीक्यू सीरीज़ वन लाइनर। आज के जितने भी एमसीक्यूज़ हैं आपके पास चालीस एमसीक्यू होंगे, वो सभी वन लाइनर हैं। और आज है डे तेईस, कल हमने कवर किया था डे बाईस। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है उत्तराखंड राज्य का गठन कब हुआ? तो 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ था, जो कि उत्तर प्रदेश से अलग होकर एक नया राज्य बना था। अगला है उत्तराखंड राज्य का आकार कैसा है? तो उत्तराखंड राज्य का आकार आयताकार है। अगला है उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल है। अगला है राज्य की राजधानी क्या है या कहाँ है? तो देहरादून आपका सही आंसर है। उत्तराखंड की जो राजधानी है वो है देहरादून में। के क्रम में उत्तराखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? तो सत्ताईसवां आपका सही आंसर होगा। राज्यों के क्रम में उत्तराखंड राज्य का भारत में सत्ताईसवां स्थान है। अगला है क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? उन्नीसवां आपका सही आंसर होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड राज्य का भारत में उन्नीसवां स्थान है। अगला है उत्तराखंड राज्य की सीमा कुल कितने भारतीय राज्यों से लगती है? तो दो राज्य आपका सही आंसर है। अगला है उत्तराखंड राज्य की राजकीय पुष्प क्या है? तो उत्तराखंड को जो राज्य पुष्प है वो है आपका ब्रह्म कमल। अगला है उत्तराखंड राज्य का राजकीय वृक्ष क्या है? तो बुरांस आपका सही आंसर है, राज्य वृक्ष बुरांस है। अगला है राज्य का राजकीय पक्षी क्या है? तो मोनाल आपका सही आंसर है, हिमालय का मयूर। अगला है उत्तराखंड राज्य का राजकीय पशु क्या है? कस्तूरी मृग या जिसे हम हिमालयन मस्क डियर के नाम से भी जानते हैं। अगला है राज्य की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला जिला कौन सा है? तो देहरादून आपका सही आंसर है। राज्य की जो सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला जिला है वो है देहरादून। अगला है वर्तमान उत्तराखंड राज्य का प्रारंभिक नाम क्या था? तो उत्तरांचल आपका इसमें सही आंसर है। उत्तराखंड राज्य का नाम उत्तराखंड कब पड़ा? तो 1 जनवरी 2007 को उत्तराखंड नाम पड़ा। अगला है उत्तराखंड राज्य की प्राथमिक भाषा कौन सी है? तो उत्तराखंड की जो प्राथमिक भाषा है वो है हिंदी। अगला है उत्तराखंड राज्य में विधानसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो उत्तराखंड राज्य में इकहत्तर सीटें हैं विधानसभा की। उत्तराखंड राज्य में कुल कितनी लोकसभा सीटें हैं? तो पाँच आपका सही आंसर है। लोकसभा की सीटें हैं पाँच, विधानसभा की सीटें हैं इकहत्तर और राज्यसभा की सीटें हैं तीन। उत्तराखंड राज्य में कुल कितने राज्यसभा सीटें हैं? वो हैं तीन। अगला है उत्तराखंड के किस जिले में राज्य का उच्च न्यायालय स्थित है? नैनीताल। नैनीताल ये एमसीक्यूज कई बार टेस्ट में आ चुका है, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था। और अगला है उत्तराखंड राज्य में कुल कितने मंडल हैं? तो गढ़वाल और कुमाऊं मंडल यानी दो मंडल हैं उत्तराखंड में। उत्तराखंड राज्य में जिलों की कुल संख्या कितनी है? तो तेरह जिले आपका पता होगा। उटी देह चने अपिपोरो उवाच इसका शॉर्ट ट्रिक्स है।
अगला है उत्तराखंड राज्य के किस जिले को झीलों का नगर कहते हैं? तो नैनीताल सही आंसर है। नैनीताल जिले को झीलों का नगर कहा जाता है। अगला है उत्तराखंड के किस जिले को ताम्र नगरी कहते हैं? तो अल्मोड़ा आपका सही आंसर है। अल्मोड़ा जो जिला है वो ताम्र नगरी के नाम से भी जाना जाता है। अगला है उत्तराखंड राज्य में स्थित एशिया एवं भारत का प्रथम उद्यान कौन सा है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान आपका सही आंसर है, जो कि नैनीताल में है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। अगला है प्रसिद्ध कैंपटी जलप्रपात उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो मसूरी आपका सही आंसर है। जलप्रपात यानी कैंपटी जो जलप्रपात है वो मसूरी में है। अगला है उत्तराखंड में भगवान राम का एकमात्र मंदिर कहाँ स्थित है? देव देवप्रयाग में आपका जो भगवान श्री राम जी का मंदिर है। अगला है उत्तराखंड राज्य के प्रताप नगर का प्राचीन नाम क्या है? ढांगदार आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रताप नगर का प्राचीन नाम ढांगदार था। अगला है उत्तराखंड राज्य का कौन सा दर्शनीय स्थल छोटा कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है? तो पिथौरागढ़ आपका सही आंसर है। पिथौरागढ़ के पिथौरागढ़ एक नाम से प्रसिद्ध है, वही है कि छोटा कश्मीर। अगला है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो देहरादून में है आपका इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या कितनी है? 101 लाख। 2011 में जब जनगणना हुई थी तो उस समय उत्तराखंड की जो जनसंख्या थी वो थी 101 लाख। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य के किस जिले की जनसंख्या अधिक है, यानी सबसे अधिक है? तो पर्वतीय जनपदों की जो जनसंख्या है वो सबसे अधिक है। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो रुद्रप्रयाग आपका इसमें सही आंसर होगा। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? एक सौ उनबे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। और 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का राज्य लिंगानुपात कितना है? तो 2011 में जब जनगणना हुई थी उस समय उत्तराखंड का लिंगानुपात था आपका नौ सौ तिरसठ। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? अल्मोड़ा है आपका ग्यारह सौ उनतालीस। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का निम्नतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो हरिद्वार आपका सही आंसर है 880। अगला है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की साक्षरता दर कितनी है? तो अठहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत आपका सही आंसर है। उत्तराखंड राज्य की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? तो सतासी पॉइंट फोर प्रतिशत। अगला है उत्तराखंड राज्य की महिला साक्षरता दर कितनी है? तो सत्तर प्रतिशत आपका सही आंसर है। अगला है उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो देहरादून आपका इसमें सही आंसर है।
तो दोस्तों आज था डे तेईस और आज की इस सीरीज़ में हमने वन लाइनर एमसीक्यूज़ को रीड किया। तो इसी के साथ इस वीडियो की आ, को एंड करते हैं। I hope कि आपको पसंद आया होगा। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.